हेलो एब्रिवन स्वागत है आपको सुलेखा की दुनिया डेली व्लॉक्स में तो कैसे हो गाईज आप सब उमीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे तो आज का जो ब्लॉग है गाईज जो दुपहर के दो बजी श्टार्ट हो रहा है और अभी क्योंकि गाईज सुब तो बहुत सारा काम ठाब ने के तो पूराने वाले में बुल्कुल भी नहीं बना रही हूं। तो गाई जितने देर से हम रील बनानी की कोसित करें और यह जो महासे हमारे पती देव है ना यह हमारी रील पूरी की पूरी खराब कर दे रहे हैं अब रील बनाने दो गया नहीं बनाओ तो चमकाते क्यों पता है गाईज मैं आप लोगों के साथ इस्टाग्राम पे एक दो पोस्ट करूंगी ना आप लोग जाके जरूर देखिएगा यह ना पूरे रील में ऐसे आखे मटकाते हैं ऐसे करते हैं ना पूरे मतलो मैंने तो कर लिया है मैं डालूंगी क्योंकि आप मुझे वीडियो नहीं बनाने देते ना इस लिए है ऐसे दबा दोंगी तो गाइज अभी साम के बच गया है चे और अब पतिदेव सोके उठ गया है क्योंकि ये सो गय थे गाइज और जैसा कि हमने कहा था हमें शौपिंग करने जाना है तो अभी मैं रेडी हो चुकी हूँ तो निकलते हैं शौपिंग करने के लिए तो क्य निचे हैं तो हम पहुच गया है साड़ी की सौप पे यहां से हमें इसाड़िया लेनी थी क्योंकि जब भी हम गाउं जाते हैं तो ममी जी के लिए साड़ी यहीं से लेके जाते हैं लिए तो वही देखने आ गये थे और कुछ सा choir always लेनी थी एक्ष्टा जैसे मतलब कोई आ गया घर पर ने उता गारा करने के लिए तो वही देखने आ गए थे हम Yak यहां पर मैंने काफी सुंदर सुंदर साडिया देखी और गाइज यहां पर मैं खुद की सौपिंग करने नहीं आई हूं मैं घर के लिए सौपिंग करने आई हूं तो यही सब मैं देख रही हूं बाकि जब खुद की सौपिंग करूंगी तो आप लोग को अलग से वीडियो जरूर दिखाओंगी तो अभी यहाँ पे हम डेलीवेर के लिné साडिया देख रहे थे तो काफी प्यारी पैरी साडिया देखी मैंने बट मुझे ज्यादा लेना नहीं था जो भी लेना था दो चार वह मैंने ले लिया है तो यहां पर पता नहीं कि college सारी आवाज म्यूट हो गई वरना आवाज भी रिकोर्ड हुई थी और सारी साडिया भी अच्छे से देखा हमने और यहां पर एक साइड गाइज यहां पर आपको डेली वेर के लिए साडिया मिल जाएंगी मतलब 500-600 तक की और एक साइड आप यहां देख लोगे तो आपको मतलब हैवी साडिया मिल जाएंगी ब्राइडल लुक की तो हर तरह की साडिया मिलती है यहां पर और जबी मैं गाउं जाती हूँ तो मैं यही से साडिया ले जाती हूँ इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगता है यह सौब और गाईज मैं मार्केट आऊं और गोलगप्पे ना खाऊं ऐसा तो हो नहीं सकता तो यहां पर हमने गाड़ी साइड में लगा के गोलगप्पे खाएं काफी जादा अच्छा गोलगपपा मिलता है बट गाउं की तरह बिलकुल भी नहीं मिलता जो भी मिलता है इसके यहा वापस तो चले गए मार्केट क्योंकि हमारी बाइक में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई है तो वो सर्विसिंग के लिए आया थे तो वो चले गए हैं बाइक लेने हम लोग जहां सौपिंग करने गए थे वहां थोड़ी दूर से पैदल पैदल आया है बाइक हमने वहीं प ज्यादा कुछ तो नहीं लिया गाइस क्योंकि उत्ता समझ में नहीं आया यहां पर थोड़ी मोटी चीजे लेनी थी हमें छोटी मोटी चीजे जो की हमने लिया है तो आपको जरूर दिखाएंगे तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा कहीं मत जाईएगा लिकिन ने